अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel Serve Tasty. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही सिंपल सा लंच जो कि बहुत झटपट बन जाता है और बहुत ही मज़ेदार सा बनता है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने क्या क्या तैयारी की है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो रेड सब्सक्राइब का बटन प्रेस करें, साथ में जो बेल आइकन है इसको प्रेस करने से आपको मेरी वीडियोस पहले देखने को मिलेगी। वीडियोस अच्छी लगे थम्स अप दें। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक पैन जिसमें हम डालेंगे four tablespoon heaped oil and two tablespoon heaped butter. जब बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा हम इसमें डालेंगे one cup heaped chopped onion. हम थोड़ा सा सॉटे करेंगे और साथ ही हम इसके डालेंगे two tablespoon heaped garlic. आप चाहे तो गार्लिक का पेस्ट डाल लीजिए, यहाँ पर मैं ग्रेट कर कर डाल रही हूँ गार्लिक को। अच्छे से स्टेर करेंगे और हम इसे इतनी देर तक स्टेर करेंगे जब तक गार्लिक की कच्ची स्मेल ख़त्म नहीं हो जाती और इसकी अच्छी सी खुशबू आना शुरू नहीं हो जाती और ये हल्का सा जस्ट ब्राउन सा नहीं हो जाता। आप देख सकते हैं कि मेरे गार्लिक हल्का सा ब्राउन हो गया है। इस वक्त हम इसमें डालेंगे हाफ़ के जी मैंने बोनलेस चिकन लिया है जिसको मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। अभी हम स्टेव की फ्लेम कर देंगे हाई और इसे हाई फ्लेम पर इतनी देर पकाएंगे जब तक चिकन का कलर चेंज होके पिंक से वाइट नहीं हो जाता। जब चिकन का कलर चेंज हो जाएगा और सारा पानी सूख जाएगा, इस इस वक्त हम आगे देखते हैं क्या करना होगा। आप देख सकते हैं कि मेरे चिकन का वाटर ऑलमोस्ट सूख चुका है। थोड़ी सी देर और हम इसे स्टिर कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon heaped pepper powder, one teaspoon heaped salt. थोड़ा सा सॉल्ट मैंने और ऐड किया है इसमें। अगर आपको स्पाइसेस ज़्यादा चाहिए होगा तो आप इसमें three to four green chillies को फाइनली चॉप कर कर इस टाइम पर डाल दीजिए। थोड़ा सा स्टीर देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं four table spoon heaped maida. ये मेरा है fourth table spoon. Four tablespoon maida डालने के बाद हम इसे मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यूस इसी तरीके से one to one and half minutes तक इसी तरीके से सॉटे करते रहेंगे और आपको ये स्टेप लाजमन करना है। ऐसा करने से हमारे मैदे की जो कच्ची बू होगी वो ख़त्म हो जाएगी। अगर आप ऐसा भूनेंगे नहीं उसको और फौरी ही इसमें पानी डाल देंगे तो फिर आपका जो है ना आ, करी में से कच्ची कच्ची मैदे की बू आएगी। तो आपको ये स्टेप ज़रूर करना है। मैदा डालने के बाद one to one and half minute तक कंटिन्यूस आपको चमचा चलाते हुए इसे भूनना है। आप देख सकते हैं कि मेरा मैदा बहुत अच्छी तरीके से भून गया है, थोड़ा थोड़ा सा ब्राउन ब्राउन सा भी हो गया है। इस वक्त हम इसमें ऐड करेंगे मशरूम्स। मैंने यहाँ पर केन मशरूम्स यूज़ किए, मशरूम स्लाइसेस मैंने बनाकर डाला है। थोड़ा सा अच्छे से मिक्स देंगे।
इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ लीटर वाटर। वाटर डालने के बाद आप तेज़ तेज़ हाथ से चमचा चलाते रहिए, क्योंकि इसमें हमने maida डाला था और उसके बाद हमने इसमें वाटर ऐड किया है। तो अगर चमचा नहीं चलाएँगे तो फिर इसमें गुठलियाँ बन सकती हैं, तो इसलिए गुठलियाँ ना बने इसके लिए हम जस्ट फॉर अ मिनट तेज़ तेज़ चमचा चलाइए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो फिर आप चमचा रोक सकते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे वन बिग Capsicum जिसको मैंने जूलियन कट कर लिया है। एक मिक्स दीजिएगा और आप इसे मीडियम फ्लेम पर ही पकाते रहेंगे। थोड़ा पकने के बाद अगर आपको देखिए कि ये आपका ग्रेवी थिक हो गई है तो फिर आप इसमें देखिए, मेरी मुझे थिक लग रही थी तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा और water, nearly one to one fourth glass जितना वाटर मैंने फिर से ऐड किया है। आपको इसकी ग्रेवी बहुत थिक भी नहीं रखनी है और ज़्यादा थिन भी नहीं करनी है, तो मीडियम कंसिस्टेंसी की हमें ग्रेवी होनी चाहिए हमारी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थ्री चिलीज़ जिसको मैंने बीच से कट लगा लिया है। चिलीज़ ऐड करके हम इसे लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे फॉर सेवन टू एट मिनट्स के लिए हम इसे पका देंगे। जब ये अच्छी तरीके से पक जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे half cup fresh cream. Cream को अच्छे से बीट करके डालिएगा। क्रीम ऐड करने के बाद हम इसे एक अच्छे से मिक्स देंगे, स्टव को करेंगे बंद और हमारी बहुत ही मज़ेदार सी करी बन के रेडी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट हम प्रिपेयर करेंगे हमारा GARLIC CORN RICE। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है four tablespoon oil and three tablespoon heaped butter. जब Butter मेल्ट हो जाएगा इसमें हम डालेंगे two tablespoon heaped garlic. Garlic का पेस्ट ले लीजिए या फिर फाइनली इसे ग्रेट कर लीजिएगा। इसके बाद हम इसे सौटे करेंगे, इतनी देर सौटे करेंगे जब तक गार्लिक हल्का ब्राउन नहीं हो जाता और इसमें से अच्छी सी खुशबू आना शुरू नहीं हो जाती। गार्लिक को लाजमन फ्राई कीजिए थोड़ी देर के लिए जब तक इसमें से अच्छी स्मेल नहीं आ जाती। कच्चा मत डालिए, कच्चा कच्चा लहसुन में आप अगर फर्दर कुकिंग करेंगे तो फिर इसकी स्मेल अजीब सी आएगी। इसमें हम ऐड करेंगे one cup heaped boiled corn and one chicken stock cube. इसे थोड़ी देर के लिए सौटे करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे half teaspoon pepper and half teaspoon ही हम इसमें डालेंगे Salt. मिक्स कीजिए और थोड़ी देर के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पकाएँगे just for twenty to thirty second. Continue saute करते रहेंगे। जब चिकन स्टॉक आपका मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें ऐड करेंगे हमारे राइस। राइस को मैंने सुबह ही पका लिया था और तीन चार घंटों के बाद ही हम इसे यूज़ कर रहे हैं।
राइस आपका खड़ा खड़ा होना चाहिए, मशी मशी राइस आप इसमें यूज़ मत कीजिएगा। और गरम गरम राइस भी आप इसमें मत डालिए, क्योंकि अगर गरम डालेंगे और फिर इसे हम जब मिक्सिंग करेंगे तो सारी राइस मशी हो जाएगी, अच्छी नहीं लगेगी। तो आपको ज़रूरी है आपका राइस खड़ा खड़ा हो और ठंडा हो, पक्के दो चार घंटों के बाद ही हम इसे यूज़ करेंगे। एक अच्छे से मिक्स देंगे और हमारा बहुत ही मज़ेदार सा GARLIC CORN RICE बन के रेडी हो जाएगा। अभी हम सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए मैंने ये लिया है पंडित केक पैन लिया है मैंने। ज़रूरी नहीं है आपको ये पैन ले, आप कोई भी बोल में डालकर भी आप सर्व कर सकते हैं। जस्ट सर्विंग सजेशन है ये, आप सिंपल भी सर्व कर दीजिए, कोई मुश्किल नहीं। हम राइस डालेंगे और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से प्रेस करेंगे। प्रेस करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब हम इसे ओवर टर्न करेंगे तो फिर इसका शेप बहुत अच्छा आएगा। अगर प्रेस अच्छा ना होगा तो फिर वो शेप होल्ड नहीं करेगा। देखिए हमारे राइस कितने प्यारे लग रहे हैं। और अब हम इसका जो सेंटर पार्ट होगा उसमें हम हमारी करी की फिलिंग कर देंगे, जो हमने करी बनाई थी वो फिल कर देंगे और हमारा बहुत ही मज़ेदार सा राइस बन के, बहुत ही मज़ेदार सा हमारा लंच बन के रेडी हो जाएगा। बहुत ही सिंपल बन जाता है, झटपट बन जाता है और बहुत ही मज़ेदार बनता है। ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी अच्छी लगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दुआ में याद रखिए, इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।